दोस्तों स्वागत है आप सभी का apps point में। आज हम सीखेंगे किसी भी Samsung के फ़ोन को software update kaise karte हैं। जब भी आपके Samsung फ़ोन में कोई अपडेट आता है तो आपको नोटिफिकेशन पैनल में इस तरह का एक नोटिफिकेशन दिखाई देता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको software update इंस्टॉल करने का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। अगर आपको नोटिफिकेशन पैनल में इस तरह का ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद नीचे आप यहाँ पर आएंगे, software update में आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन दिखाई देगा, आप देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर नीचे इंस्टॉल now पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है, जब भी आप अपने मोबाइल को अपडेट करें तो मोबाइल के अंदर 40 से 50% चार्जिंग होना चाहिए और अपडेट कितना बड़ा है, यानी कि वन जीबी का है, टू जीबी का है, जितना ज़्यादा बड़ा अपडेट होगा उतना ज़्यादा यहाँ पर टाइम लगेगा। अपडेट इंस्टॉल हो रहा है, वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा किस तरह से Samsung के फ़ोन को अपडेट करते हैं। ये अपडेट प्रोसेस चालू है तो इसमें टाइम लग सकता है, तो मैं वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड करता हूँ। प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, दोबारा से मोबाइल ऑन हो रहा है, फिर से यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है तो आपको वेट करना है। आपको कोई भी बटन नहीं दबाना है, पावर बटन, वॉल्यूम बटन, कोई बटन नहीं दबाना है, सिर्फ आपको यहाँ पर प्रोसेस पूरा कंप्लीट होने देना है। प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है और मोबाइल यहाँ पर ऑन हो चुका है। मोबाइल ऑन होने के बाद आपको कम से कम 5 से 10 मिनट मोबाइल को छूना नहीं है, यानी कि कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि मोबाइल थोड़ा सा हैंग करेगा। उसको पूरा कंप्लीट प्रोसेस होने के बाद आप इस तरह से मोबाइल को लॉक करके 5-10 मिनट रख दीजिए। इसके बाद आप मोबाइल को अनलॉक कीजिए। अनलॉक करने के बाद आपके मोबाइल में आप देखेंगे software update कंप्लीट हो चुका है और अब आपका मोबाइल काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करेगा। यहाँ पर फ़ोन स्टार्ट हो रहा है। तो इस तरह से आप किसी भी Samsung के फ़ोन में software update कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो चैनल को Subscribe करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय।